Hello and good afternoon Umang batch के प्यारे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं आलोक चौबे, आपका फिजिक्स मेंटर। आ गया हूं आपके पास एक बार फिर से एक नया चैप्टर लेकर। बच्चों आज के लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं chemical effects of electric current. तो कैसी चल रही है पढ़ाई और कैसे हैं आप सभी लोग, एकदम तैयार हैं? स्टार्ट करें हम अपना लेक्चर। तो चलिए बच्चों, उससे पहले मैं बता दूं आज के लेक्चर का एजेंडा क्या होने वाला है, हम किन टॉपिक्स पर बात करेंगे, किन टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। तो बच्चों ये हैं हमारे टॉपिक्स। पहले हम बात करेंगे how electricity flow, जो इलेक्ट्रिसिटी होती है वो कैसे फ्लो होती है उसके बारे में हम इन डिटेल पढ़ेंगे, सब कुछ, सारी चीजें जो आपके लिए जरूरी हैं। फिर हम बात करेंगे chemical effects of electric current, जो electric current है उसके क्या क्या केमिकल इफेक्ट्स होते हैं। और इन the end हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रोप्लेटिंग, उसके बारे में हम पढ़ेंगे कि क्यों की जाती है, क्या होती है जरूरत, विथ एग्जाम्पल। तो बच्चों अपनी अपनी कुर्सी की पेटियां बांध लीजिए क्योंकि आपकी जो फ्लाइट है वो अब टेक ऑफ करने वाली है। तो चलिए बच्चों चलते हैं। उससे पहले हम देख लेते हैं कि वो कौन से मटेरियल होते हैं बच्चों, वो कौन से मटेरियल होते हैं जो कि रिक्वायर होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के फ्लो होने के लिए। यानी अगर इलेक्ट्रिसिटी फ्लो हो रही है तो किन मटेरियल्स की रिक्वायरमेंट होती है। बच्चों सबसे पहली चीज, सबसे पहली जो कि जरूरी होती है इलेक्ट्रिसिटी के फ्लो में, वो होता है एनर्जी सोर्स। यानी बच्चों सबसे पहले आपको एक एनर्जी सोर्स तो चाहिए ही, क्योंकि एनर्जी सोर्स होगा तभी इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होगी। आप सभी लोगों को पता है इलेक्ट्रिसिटी क्या होता है। Electricity is a form of energy and energy can neither be created nor be destroyed. यानी जब हम क्रिएट ही नहीं कर सकते, ना ही डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, तो फिर ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी हमें मिलेगी कहां से बच्चों? उसे हम कन्वर्ट करते हैं एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में। यानी हमें एक एनर्जी सोर्स चाहिए जो कि किसी दूसरी एनर्जी को कन्वर्ट करे इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। और वो क्या होता है? तो वो होता है बच्चों बैटरी या फिर सेल। बैटरी या फिर सेल वो होता है हमारा एनर्जी सोर्स जो कि हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है। बच्चों एनर्जी तो मिल गई हमें, अब क्या करना है? एनर्जी को एक जगह से लेके दूसरी जगह तक ट्रांसमिट करना है, एनर्जी को पहुंचाना है। तो एनर्जी को पहुंचाने के लिए क्या चाहिए हमें? एक पाथ चाहिए, एक पाथ चाहिए जहां से एनर्जी ट्रांसमिट हो सके, पास हो सके। यानी हमें एक ट्रांसमिशन सिस्टम चाहिए, हमें एक ट्रांसमिशन सिस्टम चाहिए। और वो क्या होता है बच्चों? तो वो होता है वायर्स। वायर्स होते हैं जो कि एनर्जी को कैरी करके एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट करते हैं। अब बच्चों हमने बात कर ली एनर्जी सोर्स जो कि हमें एनर्जी दे रहा है, उस एनर्जी को हम ट्रांसमिट कर रहे हैं, पर हमें पता कैसे चलेगा कि एनर्जी ट्रांसमिट हो रही है या नहीं, करंट फ्लो हो रहा है या नहीं सर्किट में? तो उसके लिए हमें चाहिए एक इंडिकेटर। हमें चाहिए बच्चों एक इंडिकेटर। इंडिकेटर क्या करेगा?
बच्चों इंडिकेटर का काम है हमें ये बताना कि सर्किट में करंट फ्लो हो रहा है या नहीं। अब इंडिकेटर क्या हो सकता है? तो इंडिकेटर आप अपने आसपास देख सकते हैं, वो बल्ब हो सकता है, वो फैन हो सकता है, वो हॉर्न हो सकता है। इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें हो सकती हैं जो कि हमें ये इंडिकेट करेंगी, हमें ये बताएंगी कि करंट फ्लो हो रहा है या नहीं। ठीक है बच्चों, जैसे कि यहां पर एक बल्ब है, बल्ब अगर किसी सर्किट में लगा हुआ है और वहां पर करंट फ्लो हो रहा है तो बल्ब ग्लो होगा और ये इंडिकेट करेगा कि उस सर्किट में करंट फ्लो हो रहा है या नहीं, है ना, ऐसा ही होता है। तो बच्चों कुछ ये चीजें जो हैं ये कुछ बेसिक मटेरियल होते हैं जो कि रिक्वायर होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के फ्लो होने के लिए। एक एनर्जी सोर्स होना चाहिए, एक ट्रांसमिशन के लिए वायर होना चाहिए और एक इंडिकेटर होना चाहिए। अब बच्चों इसके बाद आपको एक चीज और पता होगी कि जो इलेक्ट्रिसिटी है वो हमेशा क्लोज्ड सर्किट में फ्लो होती है। Electricity always flow in a closed circuit, यानी वो सर्किट जो कि बंद हो, क्लोज्ड लूप हो, वहीं पर इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होती है। तो ये बेसिक चीजें हैं जो आप लोगों को ऑलरेडी पता है, जो आप लोगों ने ऑलरेडी पढ़ रखी हैं। इसके आगे अब हम कंटिन्यू करते हैं और हम बात करते हैं बच्चों कि जो इलेक्ट्रिसिटी होती है वो कहां पर फ्लो होती है। तो बच्चों इलेक्ट्रिसिटी क्या सारे मटेरियल्स ऐसे होते हैं जहां से इलेक्ट्रिसिटी फ्लो हो सकती है? तो नहीं, इसका आंसर है नहीं बच्चों, सारे मटेरियल ऐसे नहीं होते हैं जहां से इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होती है। कुछ ही मटेरियल ऐसे होते हैं जहां से इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होती है। इसका मतलब क्या हुआ? तो बच्चों कुछ मटेरियल ऐसे होते हैं जो कि अपने अंदर से इलेक्ट्रिसिटी को पास होने देते हैं, यानी इलेक्ट्रिसिटी जो होती है वो उनके अंदर से पास हो जाती है। अब बच्चों ऐसा क्यों होता है? अब ऐसा क्यों होता है बच्चों कि इलेक्ट्रिसिटी वहां से पास हो जाती है? तो बच्चों ये कारण ये होता है, कारण ये होता है कि जो कंडक्टर्स होते हैं वहां पर चार्ज कैरियर होते हैं। बच्चों कंडक्टर्स में चार्ज कैरियर होते हैं। सर ये चार्ज कैरियर क्या होते हैं? तो बच्चों चार्ज कैरियर क्या होते हैं? हम बात कर रहे हैं इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होने की, तो एक एनर्जी सोर्स है जहां से हमें एनर्जी मिल रही है, हमें उस एनर्जी को ट्रांसमिट करना है एक दूसरी जगह। यानी बच्चों करना क्या है, हमें यहां से एनर्जी को कैरी करके और एक दूसरी जगह यानी एक डेस्टिनेशन पर उस एनर्जी को पहुंचाना है। तो ये काम करेगा कौन? ये काम जो करते हैं उन्हें हम कहते हैं चार्ज कैरियर। जैसे एक एग्जांपल से मैं आपको समझाता हूं। आपने कुछ ऑर्डर किया, आपको कुछ खाने का मन हुआ, आपने कुछ ऑर्डर किया ऑनलाइन वेबसाइट से, कुछ भी हो सकती है वो, चाहे जोमेटो है या स्विगी है। तो बच्चों होता क्या है, आपने एक कोई शॉप है, एक कोई दुकान है, जहां जो दुकान है आपकी एक्स, ठीक है, आपने यहां पर ऑर्डर किया, ऑर्डर प्लेस किया। अब होता क्या है, यहां से आपके ऑर्डर को एक डिलीवरी बॉय कैरी करता है, एक डिलीवरी बॉय आपके ऑर्डर को कैरी करता है और आपके घर तक, आपके घर तक वो उस पार्सल को पहुंचाता है। यानी अगर यहां पर इस दुकान के पास अगर कोई कैरियर ना हो, कोई डिलीवरी बॉय ना हो, तो क्या आपका खाना उस दुकान से आपके घर तक पहुंचेगा? नहीं। क्यों नहीं पहुंचेगा? क्योंकि ले जाने वाला ही नहीं है। तो सेम ऐसा ही होता है बच्चों, जो इलेक्ट्रिसिटी है वो भी एक एनर्जी का फॉर्म है जो कि एक दूसरे एनर्जी सोर्स से हमें मिल रही है। तो उस एनर्जी सोर्स से एनर्जी को कैरी करके एक डेस्टिनेशन तक पहुंचाने के लिए हमें चार्ज कैरियर की जरूरत होती है। और वो मटेरियल्स जिनमें ये चार्ज कैरियर होते हैं उन्हें हम बोलते हैं कंडक्टर। बच्चों बेसिकली ये चार्ज कैरियर होते क्या हैं? तो ये होते हैं फ्री इलेक्ट्रॉन्स, ये होते हैं फ्री इलेक्ट्रॉन्स। यानी मेटल जो होता है, जो मटेरियल्स होते हैं बच्चों, उनमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो कि as a charge carrier work करते हैं और वो एनर्जी को कैरी करके एक जगह से दूसरी जगह लेके जाते हैं। फ्री इलेक्ट्रॉन्स के अलावा बच्चों आयंस भी होते हैं, आयंस भी होते हैं जो कि एनर्जी को कैरी करके एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट करते हैं। जैसे कि यहां पर आप देखिए बच्चों, एक सर्किट दिख रहा है। इस सर्किट में आपको यहां पर एक सेल है। ये सेल है क्या बच्चों? ये एनर्जी सोर्स है, ये एनर्जी सोर्स है। इस एनर्जी सोर्स में, इस सेल में जो एनर्जी है वो किस फॉर्म में स्टोर है? इस सेल में एनर्जी जो है वो केमिकल एनर्जी के फॉर्म में स्टोर है, केमिकल एनर्जी के फॉर्म में स्टोर है बच्चों। और यही केमिकल एनर्जी जब इस सेल को हम एक सर्किट में कनेक्ट करते हैं तो इसके अंदर स्टोर केमिकल एनर्जी कन्वर्ट होने लगती है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट होने लगती है। क्यों होने लगती है बच्चों? क्योंकि हमें पता है हम एनर्जी को प्रोड्यूस तो कर ही नहीं सकते हैं, ना डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, बट हम एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं, तो वो हम कर रहे हैं। तो यहाँ पे केमिकल एनर्जी कन्वर्ट हो रही है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। अब इस एनर्जी को एक जगह से लेके दूसरी जगह जाने के लिए ये देखिए बच्चों, यहाँ पर ये वायर्स लगे हुए हैं, वायर्स लगे हुए हैं। अब ये वायर है क्या? एक्चुअली ये वायर क्या है? ये वायर बने हुए हैं मेटल्स के, जो कि कंडक्टर होते हैं। यानी ये वायर्स कंडक्टर होते हैं और ये अपने अंदर से इलेक्ट्रिसिटी को पास होने देते हैं, क्योंकि इनके अंदर चार्ज कैरियर होते हैं जो कि यहां से एनर्जी को लेके और इस डेस्टिनेशन तक यानी इस इंडिकेटर तक उस एनर्जी को पहुंचाते हैं। अब बच्चों हमने क्या किया, यहां पर इस वायर के बीच में एक प्लेट लगा दी है, हमने यहां पर एक प्लेट लगा दी है। अब बच्चों ये जो प्लेट है ना, ये एक मेटल की प्लेट है और हमें पता है जो मेटल्स होते हैं वो कंडक्टर होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के। यानी जब यहां से एनर्जी आएगी, जब यहां से चार्ज कैरियर एनर्जी को कैरी करके लाएंगे तो वो इस मेटल की प्लेट को क्रॉस कर जाएंगे, उस मेटल की प्लेट को क्रॉस कर जाएंगे, क्योंकि वो कंडक्टर होते हैं। यानी इस सर्किट में जो करंट फ्लो हो रहा था वो करंट ब्लॉक नहीं होगा, वो करंट इस बल्ब तक पहुंच जाएगा, जिसकी वजह से ये बल्ब ग्लो हो रहा है और हमें इंडिकेट कर रहा है कि इस सर्किट में करंट फ्लो हो रहा है। अब हम बात करते हैं बच्चों वो मटेरियल्स की जो कि अपने अंदर से करंट को फ्लो नहीं होने देते हैं। वो मटेरियल्स जो कि अपने अंदर से इलेक्ट्रिसिटी को पास नहीं होने देते हैं, ऐसे मटेरियल्स को हम बोलते हैं इंसुलेटर्स। अब बच्चों रीजन क्या होगा? रीजन क्या होगा कि मटेरियल्स अपने अंदर से इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होने दे रहे हैं, तो रीजन होगा बच्चों चार्ज कैरियर की एब्सेंस, यानी इंसुलेटर में चार्ज कैरियर नहीं होते हैं, जबकि कंडक्टर्स में चार्ज कैरियर प्रेजेंट होते हैं। यानी जो डिलीवरी बॉय था वो नहीं होता है इंसुलेटर में, तो नहीं होने की वजह से एक जगह से दूसरी जगह जो एनर्जी है वो ट्रांसमिट नहीं हो पाती है। तो ऐसे मटेरियल जो कि अपने अंदर से इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होने देते हैं उन्हें हम कहते हैं इंसुलेटर्स, जैसे प्लास्टिक, रबर, वुड। अब आपको मैं समझाता हूं, यहां पर देखिए बच्चों, यहां पर सेम सर्किट हमने लिया, सेम सर्किट लिया, हमने क्या किया, यहां पर जो हमने मेटल प्लेट यूज की थी उस मेटल प्लेट को हम एक वुडन ब्लॉक से रिप्लेस कर दे रहे हैं। बच्चों हमने वहां पर मेटल प्लेट की जगह एक वुडन ब्लॉक लगा दिया है। अब होगा क्या, अब क्या होगा बच्चों, जब इस सेल से एनर्जी कैरियर्स जो होंगे, यानी जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे इस वायर के, वो जब एनर्जी को लेके आएंगे, कैरी करके आएंगे, तो क्या होगा, जब यहां पर आएंगे इस वुडन ब्लॉक के पास, तो वुडन ब्लॉक क्या करेगा, रेजिस्टेंस प्रोड्यूस कर देगा, यानी बाधा उत्पन्न कर देगा, और वो एनर्जी कैरियर आगे नहीं बढ़ पाएंगे, यानी यहीं पर जो एनर्जी की सप्लाई थी वो स्टॉप हो जाएगी, यहीं पर एनर्जी की सप्लाई स्टॉप हो जाएगी, जिसकी वजह से आगे ट्रांसमिशन नहीं होगा और एनर्जी इस इंडिकेटर यानी इस बल्ब तक नहीं पहुंचेगा, जिसकी वजह से ये बल्ब ग्लो नहीं करेगा, ये बल्ब ग्लो नहीं करेगा। यानी बच्चों सर्किट क्या हो गया है, इनकम्प्लीट है, सर्किट कंप्लीट नहीं हो पाया है, क्योंकि इस सर्किट में हमने एक इंसुलेटर यूज कर लिया है जिसने बाधा उत्पन्न कर दी है, एनर्जी को फ्लो नहीं होने दे रहा है। तो बच्चों I hope कि अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा कंडक्टर क्या होते हैं, इंसुलेटर क्या होते हैं। कंडक्टर वो मटेरियल जो कि अपने अंदर से इलेक्ट्रिसिटी को पास होने देते हैं क्योंकि उनमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। इंसुलेटर वो मटेरियल जो कि अपने अंदर से इलेक्ट्रिसिटी को पास नहीं होने देते हैं क्योंकि उनके पास चार्ज कैरियर या फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते हैं। तो बच्चों ये हमने बात कर ली इलेक्ट्रिसिटी किसमें फ्लो होती है। अब हम बात करते हैं कैसे फ्लो होती है, how electricity flow, electricity कैसे फ्लो होगी। तो देखिए आपको एक एग्जाम्पल से समझाता हूं बच्चों मैं।
यहां पर ध्यान से देखिए बच्चों, यहां पर ध्यान से देखिए, हमने एक सेल यूज किया है जिसका पॉजिटिव टर्मिनल ये है, पॉजिटिव टर्मिनल ये रहा और इसका नेगेटिव टर्मिनल ये रहा बच्चों। अब देखिए हो क्या रहा है, जब किसी कंडक्टर को हम एक सेल के अक्रॉस जोड़ते हैं, यानी देखिए पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल से हमने उस कंडक्टर को जोड़ दिया है। देखिए इस यहाँ पे एग्जांपल से मैं बता देता हूं, ये एक वायर है जिसे हमने एक सेल से जोड़ दिया है, ठीक है बच्चों। अब हो क्या रहा है कि यहां पर जो इस सेल में केमिकल एनर्जी स्टोर थी वो केमिकल एनर्जी अब कन्वर्ट होगी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट होगी। यानी जब हमने इस वायर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई किया तो ये पोटेंशियल डिफरेंस इस वायर में प्रेजेंट जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है उन पर एक फोर्स लगाएगा। फोर्स लगाने की वजह से जो इलेक्ट्रॉन्स है बच्चों वो क्या होंगे, मूव होंगे। और हमें पता है जो सेम चार्ज होते हैं वो एक दूसरे को रिपेल करते हैं और अपोजिट चार्ज एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। क्योंकि यहां पर क्या है, नेगेटिव चार्ज है। नेगेटिव चार्ज होने की वजह से क्या होगा बच्चों, नेगेटिव चार्ज होने की वजह से उसके पास में जो कंडक्टर है, जो मेटल है, वहां पर जो इलेक्ट्रॉन होगा जो कि फ्री स्टेट में है वो क्या होगा, रिपेल होगा। क्योंकि इलेक्ट्रॉन पर भी कौन सा चार्ज होता है बच्चों, नेगेटिव चार्ज होता है। तो ये जो सेल का नेगेटिव चार्ज है वो अपने पास में प्रेजेंट इलेक्ट्रॉन पर जो नेगेटिव चार्ज है उसे रिपेल करेगा, जिसकी वजह से वो इलेक्ट्रॉन मूव करेगा। अगर वहीं हम बात करें पॉजिटिव टर्मिनल की, तो पॉजिटिव टर्मिनल क्या है बच्चों, अपोजिट है इलेक्ट्रॉन से, क्योंकि इलेक्ट्रॉन पर नेगेटिव चार्ज है और इस सेल पर पॉजिटिव चार्ज है। तो ये क्या करेगा, पॉजिटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा। यानी जहां पर सेल हमने ऐड किया है कंडक्टर में, उसके पास वाले एटम के पास जो फ्री इलेक्ट्रॉन होगा वो इस इलेक्ट्रॉन को, ये जो बैटरी है, ये जो सेल है, वो ले लेगा। यानी यहां से इलेक्ट्रॉन यहां पर आ गया। अब बच्चों क्या होगा, जब यहां से जो इलेक्ट्रॉन है, यानी पॉजिटिव टर्मिनल के पास वाले एटम पे जो इलेक्ट्रॉन है वो कहां पे आ गया, इस सेल में आ गया। अब क्या होगा, अब क्या होगा तो बच्चे देखिए ध्यान से, ये रहा इलेक्ट्रॉन जिस पर एक नेगेटिव चार्ज है, यहां से इलेक्ट्रॉन गया, अब इसके पास डिफिशियंसी हो गई, ये पॉजिटिव चार्ज हो गया। अब क्या बोलेगा कि मेरे पास कमी है, मेरे पास पॉजिटिव चार्ज हो गया है, आप मुझे इलेक्ट्रॉन दो। तो पास वाले से इसने एक इलेक्ट्रॉन ले लिया, फिर इसने अपने पास वाले से लिया। सिमिलरली ये भी ऐसा करेगा, क्योंकि जैसे जैसे क्या होगा उन पर पॉजिटिव चार्ज आएगा वो अपने पास वाले से इलेक्ट्रॉन लेते जाएंगे। ये इससे इलेक्ट्रॉन ले रहा है। अब इनको इलेक्ट्रॉन को मूव करने के लिए जो फोर्स है वो कहां से मिल रहा है, इलेक्ट्रॉन एक जगह से दूसरी जगह कैसे जा रहे हैं, तो वो जा रहे हैं इस सेल की वजह से। ये सेल क्या कर रहा है, उन पर फोर्स लगा रहा है। यहां से रिपल्सिव फोर्स लग रहा है बच्चों, यहां से रिपल्सिव फोर्स लग रहा है और यहां से कौन सा फोर्स लग रहा है, अट्रैक्टिव फोर्स लग रहा है। अट्रैक्टिव फोर्स लग रहा है यानी इलेक्ट्रॉन्स क्या हो रहे हैं, मूव कर रहे हैं एक जगह से दूसरी जगह। और जब इलेक्ट्रॉन्स का मूवमेंट होता है, जब इलेक्ट्रॉन एक जगह से दूसरी जगह मूव करेंगे, तभी हम कहते हैं कि जो एनर्जी है वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट हो रही है, एक जगह से दूसरी जगह एनर्जी ट्रांसमिट हो रही है। और इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट के कारण ही बच्चों क्या होता है, किसी भी सर्किट में, किसी भी क्लोज्ड सर्किट में करंट फ्लो होने लगता है। यानी जब किसी क्लोज्ड सर्किट में इलेक्ट्रॉन मोशन करने लगते हैं, मूव करने लगते हैं एक जगह से दूसरी जगह, तो हम कहते हैं उस सर्किट में करंट फ्लो हो रहा है। तो बच्चों ऐसे होता है किसी भी सर्किट में करंट फ्लो। कैसे, एक बार फिर से बता देता हूं मैं आप सभी को। ये एक कंडक्टर है बच्चों, ये क्या है, ये एक कंडक्टिंग वायर है, ठीक है, ये एक कंडक्टिंग वायर है, ये एक कंडक्टिंग वायर है। इस कंडक्टिंग वायर के अंदर ये क्या है बच्चों, ये है एटम्स। इस कंडक्टिंग वायर के अंदर ये है एटम्स। इन एटम्स में ये क्या है, ये है बच्चों फ्री इलेक्ट्रॉन्स। ये एक कंडक्टिंग वायर बच्चों, इसके अंदर एटम, एटम के अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स जो कि मूव करने के लिए तैयार हैं, पर उन्हें मूव कौन कराएगा, तो उन्हें मूव कराने के लिए हमने ये एनर्जी सोर्स लगाए, ये हमने बच्चों एनर्जी सोर्स लगाया। अब ये एनर्जी सोर्स क्या करेगा, इन फ्री इलेक्ट्रॉन्स पर फोर्स लगाएगा, जिसकी वजह से इन फ्री इलेक्ट्रॉन्स का मूवमेंट होगा। और कैसे मूवमेंट होगा, बस अभी मैंने आपको बताया कि ये मूवमेंट इस तरीके से करेंगे। और जब इलेक्ट्रॉन एक जगह से दूसरी जगह मूव करेंगे तो एनर्जी का ट्रांसमिशन होगा, एनर्जी का ट्रांसमिशन होगा यानी करंट फ्लो होने लगेगा सर्किट में। और इसी सर्किट में अगर हम एक इंडिकेटर लगा दें, जैसे कि बल्ब या फिर फैन या फिर हॉर्न या फिर और भी जो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस हैं वो हम लगा दें, तो वो इंडिकेट करेंगे कि सर्किट में करंट फ्लो हो रहा है। तो बच्चों ये था एक सिंपल सा तरीका जिससे कि आप लोगों ने समझ लिया होगा कैसे करंट फ्लो हो रहा है एक जगह से दूसरी जगह, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसमें आगे, जहां पर हम देखेंगे हमने एक क्लोज सर्किट बना रखा है बच्चों। ये देखिए यहां पर क्या है, ये एक सर्किट है। अब बच्चों देखिए ध्यान से, इस सर्किट में हमने क्या यूज किया है, इस सर्किट में हमने क्या यूज किया है, तो इस सर्किट में हमने यूज किया है एक एनर्जी सोर्स। इस सर्किट में हमने यूज किया है एक एनर्जी सोर्स। ये एनर्जी सोर्स है, ये क्या करेगा बच्चों, इसमें स्टोर जो केमिकल एनर्जी है उसको ये कन्वर्ट करेगा इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। अब बच्चों ये जो सोर्स है जो कि एनर्जी कन्वर्ट कर रहा है, उस एनर्जी को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट करने के लिए हमने क्या यूज किए हैं, हमने यूज किया है वायर्स। हमने यूज किया है बच्चों वायर्स यूज किया है। वायर क्या है, वायर कंडक्टर हैं, वायर मेटल के बने हैं, कॉपर के बने हैं, एल्यूमिनियम के बने हैं, और वो गुड कंडक्टर होते हैं। क्योंकि कोई भी गुड कंडक्टर क्यों होगा? जब उसमें नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा होंगे। तो जो कॉपर वायर होता है, जो एल्यूमिनियम वायर होता है बच्चों, उसमें नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा है, यानी चार्ज कैरियर ज्यादा है, इस वजह से वो गुड कंडक्टर हैं। और वो इस एनर्जी सोर्स से एनर्जी को कैरी करके इस पूरे सर्किट में मूव करेंगे। बट कब मूव करेंगे, ध्यान से देखिए बच्चों, अभी क्या हो रहा है इस कंडीशन में, ये ओपन सर्किट है, ये ओपन सर्किट है। ओपन सर्किट है तो क्या हो रहा है, सर्किट कंप्लीट नहीं है, यानी रास्ता टूटा हुआ है। बच्चों आपको कहीं जाना है, हम कहीं जा रहे हैं, पर रास्ते में क्या है, एक ब्रिज है और वो ब्रिज टूट गया है। ब्रिज का काम क्या होता है, ब्रिज का काम होता है बच्चों दो सड़कों को मिलाना। ये एक रिवर है, ये एक नदी है बच्चों, ठीक है, ये एक नदी है, ठीक है। हम यहां से आ रहे हैं, हमें इस रोड को क्रॉस करके इस साइड जाना है, तो क्या होता है, इस नदी पे एक ब्रिज होता है, इस नदी पे एक ब्रिज होता है, रिवर होता है। अब मान लीजिए आप अपनी जर्नी स्टार्ट करते हैं, आप चलना स्टार्ट करते हैं, अगर ये ब्रिज टूटा होगा तो क्या आप इसको क्रॉस कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वो नदी है वहां पर, यानी वहां पर कोई भी जगह नहीं है आपके चलने के लिए। यानी जब ये ब्रिज टूट गया, यानी हम बोलेंगे ये सर्किट ओपन है। जैसे कि यहां पर देखिए, जब ये डिस्कनेक्ट है यानी ये ओपन कंडीशन में है, जिसे हम ओपन सर्किट बोलेंगे। और जब ये ओपन सर्किट है तो आप देख सकते हैं ये जो चार्ज कैरियर है, जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है बच्चों, वो रुके हुए हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स रुके हुए हैं। यानी जब सर्किट ओपन होगा तब कोई भी करंट फ्लो नहीं होगा। और जैसे ही सर्किट कंप्लीट हुआ, जब सर्किट कंप्लीट हुआ यानी जब ये यहां पर चिपक गया, यानी ये क्लोज कंडीशन में है, क्लोज कंडीशन में है, और क्लोज कंडीशन में जब होगा तो इस सर्किट में करंट फ्लो होने लगेगा, इस सर्किट में करंट फ्लो होने लगेगा। तो देखिए जब ये यहां पर क्लोज हो रहा है तो आप ध्यान से देखिए जो बल्ब है ये ग्लो कर रहा है बच्चों, ये जो बल्ब है ग्लो कर रहा है जब सर्किट क्लोज है, पर जब सर्किट ओपन है तो ये बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है। तो अब आप समझे कैसे करंट फ्लो होता है एक सर्किट में। जब सर्किट क्लोज हो, उसमें एक एनर्जी सोर्स हो, उसमें ट्रांसमिशन के लिए वायर्स लगे हुए हो जो कि कंडक्टर होना चाहिए, जिनके अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, जो कि एनर्जी को एक जगह से कैरी करके दूसरी जगह लेके जाएं, और उस सर्किट में एक इंडिकेटर होना चाहिए जो हमें ये बताए कि उस सर्किट में करंट फ्लो हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो बच्चों ये था सिंपल सा एक एक्सप्लेनेशन। I hope कि आप लोग बहुत इजीली इसको समझ गए होंगे कि किसी भी सर्किट में करंट कैसे फ्लो होता है। ठीक है बच्चों।
अब हम यहाँ पर जो भी मैंने चीजें आपको बोली हैं वही चीजें लिखी हुई हैं, जैसे कि electric current, electricity is a flow of movement of electrical charge. यानी बच्चों इलेक्ट्रिसिटी होता क्या है? इलेक्ट्रिसिटी किसी भी कंडक्टर में इलेक्ट्रिकल चार्ज के मूवमेंट को हम बोलते हैं इलेक्ट्रिक फ्लो या फिर इलेक्ट्रिसिटी। अब बच्चों इलेक्ट्रिकल चार्ज जैसे कि मैंने आपको बताया वो क्या हो सकते हैं, वो फ्री इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, वो आयंस हो सकते हैं। हमने फ्री इलेक्ट्रॉन्स का तो देख लिया कि जो हमारे घरों में वायर्स यूज होते हैं, कॉपर वायर, एल्यूमिनियम वायर, उनमें क्या होता है, जो इलेक्ट्रिकल चार्ज होते हैं वो होते हैं फ्री इलेक्ट्रॉन, यानी उनके मूवमेंट के कारण करंट फ्लो होता है। अभी हम देखेंगे आयंस के कारण कहां पर करंट फ्लो होता है, वो अभी हम देखेंगे, जस्ट वेट कीजिए। यहां पर देखिए क्या लिखा हुआ है, the electricity that is conducted through the copper wire in our home consist of moving electrons. Moving electrons यानी हमारे घरों में जो वायर्स यूज हो रहे हैं उनमें इलेक्ट्रिकल चार्ज है, मूविंग इलेक्ट्रॉन, जिन्हें हम फ्री इलेक्ट्रॉन्स भी कहते हैं, जिन्हें हम फ्री इलेक्ट्रॉन्स भी कहते हैं। अब फ्री इलेक्ट्रॉन्स क्यों कहते हैं भाई? फ्री इलेक्ट्रॉन्स क्यों कहते हैं भाई? क्योंकि फ्री इलेक्ट्रॉन्स इसलिए कहते हैं क्योंकि वो मूव करने के लिए फ्री हैं, मूव करने के लिए फ्री हैं, इसलिए उन्हें हम फ्री इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं, ना कि इसलिए कि वो फ्री में मिलते हैं। ठीक है, फिर हम बात करते हैं the wire is full of atoms, the wire is full of atoms and free electron and the free electron and the electrons move among the atom. यानी जो वायर होते हैं बच्चों उनमें एटम और फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो ही एटम्स में एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हैं, जैसा कि अभी हमने प्रीवियस एग्जांपल में देखा था। तो बच्चों ये था एक सिंपल सा एक्सप्लेनेशन जिसमें आपको बताया गया है कि किसी भी सर्किट में करंट कैसे फ्लो होता है, इलेक्ट्रिसिटी कैसे फ्लो होती है। ठीक है, आगे चलते हैं हम बात करते हैं बच्चों, अब हमने देख लिया कि जो कंडक्टर हैं वो क्या है, जो अपने अंदर से करंट फ्लो होने देते हैं, जबकि इंसुलेटर वो मटेरियल हैं जो कि अपने अंदर से करंट फ्लो नहीं होने देते हैं। अब यहां पर आपको कंडक्टर के कुछ एग्जांपल्स दिए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं सिल्वर। सिल्वर क्या है बच्चों? एक मेटल है। सिल्वर एक मेटल है जो कि बहुत ही अच्छा कंडक्टर होता है, बहुत अच्छा कंडक्टर होता है क्योंकि इसमें रेसिस्टेंस जो है बहुत कम होता है। फिर गोल्ड, गोल्ड भी एक अच्छा कंडक्टर होता है। फिर कॉपर, स्टील, सी वाटर। बच्चों यहां तक कि जो सी वाटर है वो भी इलेक्ट्रिसिटी का एक गुड कंडक्टर है। अब आप बात करेंगे कि सर ये सब तो मेटल हैं, इनमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स है तो इनमें करंट फ्लो हो रहा है, पर ये जो सी वाटर है इसमें करंट क्यों फ्लो हो रहा है, इसका कारण क्या है, और सी वाटर क्यों लिखा है, वो सिर्फ वाटर क्यों नहीं लिखा है? तो अभी हम बात करेंगे उसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले आप देखिए इंसुलेटर के आपको कुछ एग्जाम्पल दिए हैं बच्चों, जैसे कि रबर, ग्लास, Oil, diamond and wood, ये क्या होते हैं? इंसुलेटर होते हैं। रीजन क्या है? रीजन क्या है? इन इंसुलेटर्स में से करंट फ्लो क्यों नहीं होता है? ये है आपका क्वेश्चन बच्चों, ये रहा आपका क्वेश्चन कि इंसुलेटर में से करंट फ्लो क्यों नहीं होता है, इसका रीजन बताइए। तो आप कमेंट करके बताएंगे कि इंसुलेटर में से करंट फ्लो क्यों नहीं होता है। अब भी मैंने आपको इन डिटेल में एक्सप्लेन किया है, है ना। तो बच्चों अब ये जो क्वेश्चन आपका एक नया क्वेश्चन इसको देख के आ गया है कि जो सी वाटर है उसमें करंट क्यों फ्लो हो रहा है। मेटल में तो हमने देख लिया कि फ्री इलेक्ट्रॉन है, पर सी वाटर में क्यों? तो बच्चों अभी तक हमने जितने भी एग्जाम्पल देखे हो, जनरली आपने सुना होगा, देखा होगा, वो क्या होता है? सॉलिड होते हैं। सॉलिड में करंट फ्लो हो रहा है। हमारे घरों में जो भी वायर्स यूज हो रहे हैं वो सॉलिड में है। आपने देखा होगा जब आप रास्ते पर निकलते हैं तो जो बड़े बड़े टावर्स लगे होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के, वो सारे सॉलिड स्टेट में होते हैं, उनमें जो वायर्स लगे होते हैं वो सारे सॉलिड होते हैं। तो क्या सिर्फ सॉलिड में ही करंट फ्लो होता है या फिर लिक्विड में भी हो सकता है या गैस में भी हो सकता है? तो बात करते हैं हम आगे। सॉलिड में करंट फ्लो हो सकता है, इसके अलावा लिक्विड में भी करंट फ्लो हो सकता है क्या लिक्विड कंडीशन में? तो हाँ बिल्कुल हो सकता है लिक्विड कंडीशन में करंट फ्लो। पर क्या हमेशा सारे लिक्विड्स में करंट फ्लो होगा? नहीं। अगर सारे लिक्विड में करंट फ्लो होगा बच्चों तो जो ऑयल है वो इंसुलेटर क्यों होगा? वो भी कंडक्टर होना चाहिए ना, क्योंकि वो भी एक लिक्विड है। तो सर वो क्या कंडीशन होती है जिस कंडीशन में लिक्विड में भी करंट फ्लो होता है? तो बच्चों अभी हम देखने वाले हैं, अभी हम देखेंगे, पढ़ेंगे कि किन कंडीशन में लिक्विड्स में भी करंट फ्लो होता है। बच्चों यहां पर देखिए सिंपल वाटर है, ठीक है। अब आपको बस एक चीज ध्यान रखनी है, एक चीज ध्यान रखनी है कि लिक्विड में करंट फ्लो होगा कब होगा, कब नहीं होगा, सॉलिड में कब होगा कब नहीं होगा, बस एक चीज। और वो चीज क्या है? अगर किसी भी सॉलिड या लिक्विड में चार्ज कैरियर है, अगर किसी भी लिक्विड या सॉलिड में, अगर किसी भी सॉलिड या लिक्विड में चार्ज कैरियर है तो उसमें करंट फ्लो होगा, अगर चार्ज कैरियर नहीं है तो उसमें करंट फ्लो नहीं होगा। बस इतनी सिंपल सी बात याद रखनी है। चार्ज कैरियर है अगर हाँ तो करंट फ्लो होगा, चार्ज कैरियर नहीं है तो करंट फ्लो नहीं होगा। ओके, अब हम बात करें अगर वाटर जो है हमारा डिस्टिल वाटर है, जो कि प्योर वाटर है, यानी इसमें कोई भी कैरियर नहीं है, कोई भी कैरियर नहीं है, यानी वो एनर्जी को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट कर ही नहीं सकता है, तो क्या उसे हम कंडक्टिंग सॉल्यूशन बना सकते हैं? हाँ बिल्कुल बना सकते हैं। कैसे? तो उस वाटर में हम कुछ चार्ज कैरियर को डाल दें। कैसे डालेंगे बच्चों? तो यहां पर देखिए, जब हम वाटर में शुगर डालते हैं, शुगर का फॉर्मूला क्या होता है? C12H22O11, ये होता है शुगर का फॉर्मूला। शुगर का एक मॉलिक्यूल में इतने कार्बन, इतने हाइड्रोजन और इतने ऑक्सीजन होते हैं। तो बच्चों जब शुगर को हम वाटर में मिलाते हैं तो क्या होता है, वो शुगर वाटर में मिल जाता है, पर पर उस शुगर के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो ब्रेक डाउन नहीं होते हैं, वो वैसे ही रहते हैं। ये देखिए यहाँ पर जो मॉलिक्यूल्स हैं शुगर मॉलिक्यूल्स वो सेम रहे, यानी उनका ब्रेक डाउन नहीं हुआ, वो टूटे नहीं। यानी यहाँ पर जैसा वाटर था यहाँ पर भी वाटर सेम ही होगा, क्योंकि यहाँ पर सेम मॉलिक्यूल है और मॉलिक्यूल एनर्जी को ट्रांसमिट नहीं करते हैं, मॉलिक्यूल कैरी नहीं करेंगे एक जगह से दूसरी जगह एनर्जी। अब हम बात कर रहे हैं बच्चों, जब हम उसी वाटर में सॉल्ट मिलाते हैं, हमने वाटर लिया, अब इसमें हमने जो कॉमन सॉल्ट होता है जो कि हम यूज करते हैं NaCl, जब ये सॉल्ट हम उस वाटर में मिलाएंगे तो बच्चों ये क्या है, ये जो सॉल्ट है जैसे ही वाटर में डलाएंगे हम इसको मिलाएंगे, ये सॉल्ट अपने कंपोनेंट आयंस में टूट जाएगा। यानी बच्चों जब हमने NaCl को वाटर में मिलाया तो क्या होगा, ये जो Na है ये टूट जाएगा, Na plus हो जाएगा ये, और जो Cl है ये Cl minus में कन्वर्ट हो जाएगा। यानी जो नमक है वो अपने कंपोनेंट आयंस में टूट गया। ये देखिए बच्चों यहां पर क्या है, ये है आपका Na जिस पर है पॉजिटिव चार्ज, और ये Cl है जिस पर नेगेटिव चार्ज है। जिस पर पॉजिटिव चार्ज है उसे हम कहते हैं कैटायन, जिस पर नेगेटिव चार्ज है उसे हम कहते हैं एनायन। अब बच्चों ये जो कैटायन और एनायन है इन्हें दोनों को कॉमन रूप से, इनको कॉमनली हम कहते हैं आयंस। इन दोनों का जो कंबाइंड नाम है वो होता है आयंस। जब हमने कॉमन सॉल्ट को वाटर में डाला, वो कॉमन सॉल्ट अपने डिसोसिएट हो गया किसमें, अपने इंडिविजुअल पार्टिकल्स में, जो कि है Na और Cl। तो जब हमने NaCl को वाटर में डाला तो वो ब्रेक हो गया Na plus में, जो कि है कैटायन क्योंकि उस पर पॉजिटिव चार्ज है, Cl पर आया नेगेटिव चार्ज, उसे हम कहेंगे एनायन, और इन दोनों को कंबाइंड रूप से कहा जाता है आयंस। और बच्चों हमने बात की थी आयंस भी क्या होते हैं बच्चों, आयंस क्या होते हैं, आयंस होते हैं चार्ज कैरियर, आयंस होते हैं चार्ज कैरियर। यानी ये जो वाटर था नॉर्मल, इसमें कोई चार्ज कैरियर नहीं था, पर जैसे ही हमने इसमें सॉल्ट मिलाया इसमें आयंस आ गए। और आयंस क्या होते हैं, आयंस होते हैं चार्ज कैरियर। यानी अगर चार्ज कैरियर प्रेजेंट है तो वो सॉल्यूशन इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेगा, क्योंकि हमें सिर्फ एक चीज पता है, अगर आपसे कोई पूछ रहा है कि सॉलिड और लिक्विड है उसमें करंट फ्लो होगा या नहीं, तो आप उससे पूछिए कि भैया जो सॉलिड और लिक्विड आप बता रहे हैं क्या उसमें चार्ज कैरियर प्रेजेंट है? अगर है तो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होगी, अगर नहीं तो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं होगी। तो यहां पर चार्ज कैरियर प्रेजेंट नहीं थे तो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं होगी, पर यहां पर चार्ज कैरियर प्रेजेंट है तो यहां पर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होगी, यहां पर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होगी। ठीक है बच्चों।
ये देखिए यहां पर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट हो रही है क्योंकि वहां पर चार्ज कैरियर प्रेजेंट है। अब हमने देख लिया, अब आपके इस क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा कि सर जो सी वाटर है उसमें इलेक्ट्रिसिटी क्यों फ्लो होती है। तो क्योंकि बच्चों जो सी वाटर होता है उसमें number of salts present होते हैं, बहुत से टाइप के सॉल्ट होते हैं, और जब सॉल्ट वाटर से रिएक्शन करते हैं तो वो अपने कंपोनेंट आयंस में डिसोसिएट हो जाते हैं, जिसकी वजह से उस वाटर में चार्ज कैरियर प्रेजेंट होता है, और वो चार्ज कैरियर एक जगह से दूसरी जगह एनर्जी को कैरी करके लेके जाता है, है ना बच्चों। तो अब I hope कि आप सभी को समझ में आ गया होगा कि सॉलिड, सिर्फ सॉलिड में ही करंट फ्लो नहीं होता है, सॉलिड के साथ साथ लिक्विड में भी करंट फ्लो हो सकता है, बट कंडीशन क्या होनी चाहिए कि उसमें चार्ज कैरियर प्रेजेंट हो। अब आप सभी के दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा, सर क्या एयर में भी करंट फ्लो होता है? तो बच्चों इसका आंसर आप सभी को पता होगा, अगर एयर में करंट फ्लो होता तो क्या हम सब जिंदा रह पाते? नहीं रह पाते, है ना। क्योंकि आपने देखा होगा जो वायर्स होते हैं, जो आपके घरों में वायर्स होते हैं, उन पर एक कोटिंग लगा दी जाती है रबर की। रबर क्या है? इंसुलेटर है। कोटिंग इसलिए लगा दी जाती है कि इन केस कभी हम उसे टच हो जाएं तो हमें करंट ना लगे। हमारी बॉडी में करंट तो फ्लो होता है क्योंकि हमारी बॉडी में क्या है? हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन है बच्चों हमारे ब्लड में, और उसमें होता है आयरन, यानी आयरन क्या है? एक चार्ज कैरियर है, तो वो एनर्जी को कैरी करता है। पर अगर हम बात करें जो वायर हमारे घरों में लगे हैं, अगर वहां पे कहीं से भी अगर रबर निकल जाए और अगर एनर्जी जो इलेक्ट्रिसिटी है वो एयर्स में फ्लो होती, एयर में ट्रांसमिट होती, तो हमें बैठे बैठे करंट लग सकता था ना, है ना। तो बच्चों जो एयर होती है वो क्या होती है? वो इंसुलेटर होती है। एयर में करंट फ्लो नहीं होता है क्योंकि वही सेम चीज चार्ज कैरियर जो है बच्चों वो क्या होता है? एब्सेंस होता है, चार्ज कैरियर एब्सेंस होता है, इस वजह एयर में करंट फ्लो नहीं होता है। तो अब आपने देख लिया सॉलिड में करंट फ्लो होता है, लिक्विड में भी होता है, पर जब चार्ज कैरियर प्रेजेंट हो, और गैसेस में नहीं होता है। अब हम बात करते हैं बच्चों, अब हम बात करते हैं कि कुछ सर्टेन कंडीशंस भी होती हैं जिनमें करंट फ्लो होने लगता है, सर्टेन कंडीशन में करंट फ्लो होने लगता है। इस वजह से जो कंडक्टर और इंसुलेटर का हमने डिवाइड किया था, जो हमने डिवाइड किया था कंडक्टर और इंसुलेटर, तो इससे ज्यादा ये सही हमने डिवाइड किया है, इनको हमने सही डिस्टिंग्विश किया है। पर बच्चों इससे ज्यादा प्रेफर किया जाता है कंडक्टर और इंसुलेटर से ज्यादा प्रेफर किया जाता है good conductor and bad conductor, क्योंकि जो इंसुलेटर होते हैं वो भी किसी सर्टेन कंडीशन में करंट फ्लो करने लगते हैं, पर बहुत कम करंट फ्लो करते हैं, बहुत कम करंट फ्लो करते हैं, जिसकी वजह से इंडिकेट नहीं हो पाता है। इस वजह से हम उन्हें पुअर कंडक्टर कहते हैं, और जो बहुत अच्छे तरीके से करंट फ्लो करते हैं उन्हें हम गुड कंडक्टर कहते हैं। अब बच्चों, अब जो नेक्स्ट चीज जिस पे हम बात करेंगे वो ये है कि अगर लिक्विड में, अगर सॉल्यूशन में करंट फ्लो हो रहा है तो वो करंट उस सॉल्यूशन में कुछ चेंजेस करेगा और उन्हीं चेंजेस को हम कहेंगे chemical effects of electric current. यानी किसी सॉल्यूशन में जब करंट फ्लो होगा तो उस सॉल्यूशन में होने वाले चेंजेस को हम क्या कहेंगे, केमिकल चेंजेस, और इस इफेक्ट को कहेंगे हम chemical effects of electric current. क्या होता है, जैसे कि एक एग्जांपल से देखिए बच्चों, आप इस फिनोमिनन को, आप इस एक्सपेरिमेंट को चाहें तो अपने घर पे कर सकते हैं, पर ध्यान रखिए कि आप जब भी ये एक्सपेरिमेंट करें तो किसी बड़े को अपने साथ में रखें, और हमेशा हमेशा जब भी इस टाइप के एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं तो आप छोटी बैटरी या सेल का यूज करें, आप डायरेक्ट सोर्स का यूज नहीं करें। ठीक है बच्चों, क्या करना है सिंपल सा, तो आपने देखा होगा जो हमारे घरों में सेल होते हैं खराब हो जाते हैं, उन सेल में ऐसे कैप होते हैं, तो उन सेल को फोड़ के उसमें से हम ये जो कार्बन रॉड होती हैं, ये कार्बन रॉड निकाल लें। हमने दो कार्बन रॉड निकाल लिए, दो कार्बन रॉड निकाल लिए, और अब हम क्या करते हैं बच्चों, हम उन कार्बन रॉड की जो मेटल कैप होती है उसको अच्छे से घिस लेते हैं, यानी उसे हम क्लीन कर लेते हैं, जिससे कि उस पर जो कोरोजन लगा हुआ है, उस पर जो रस्ट लगी हुई है, कोरोड हुआ है, वो क्लीन हो जाए। अब इन मेटल रॉड्स को हमने वायर्स के थ्रू कनेक्ट किया और हमने एक छोटे से सेल, एक छोटी सी बैटरी से उसे कनेक्ट कर दिया। ठीक है, एक छोटे से बैटरी से कनेक्ट कर दिया। अब बच्चों क्या होगा, अब बच्चों क्या होगा कि जब इस बैटरी को हम क्लोज करेंगे, यानी सर्किट जब हमारा क्लोज होगा तो इस सर्किट में करंट फ्लो होने लगेगा, और करंट फ्लो होने की वजह से आप देखेंगे कि ये जो सॉल्यूशन है, ये जो बीकर है जिसमें यहां पर क्या भरा हुआ है, कंडक्टिंग लिक्विड भरा हुआ है बच्चों, कंडक्टिंग लिक्विड भरा हुआ है। क्या है ये, कंडक्टिंग लिक्विड, कंडक्टिंग लिक्विड जो भरा हुआ है। अब हमने कंडक्टिंग लिक्विड क्यों भरा, इसका रीजन क्या है? तो बच्चों ध्यान से देखिए, जो सर्किट है वो यहां से आ रहा है, बट यहां पर ये दोनों डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं है, ये जो रॉड दोनों डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं है। और अगर कोई चीज डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं है, यानी इस सॉल्यूशन में अगर करंट फ्लो नहीं होता बच्चों, ये सॉल्यूशन क्या होता, नॉन कंडक्टिंग होता, तो ये जो सर्किट है वो कंप्लीट तो हो ही नहीं पा रहा है। अब जब सर्किट कंप्लीट नहीं होगा तो करंट फ्लो कैसे होगा? इस वजह से जो सॉल्यूशन है वो कंडक्टिंग है, यानी इस सॉल्यूशन में चार्ज कैरियर प्रेजेंट है, तभी तो यहां से यहां करंट फ्लो होगा, एनर्जी का ट्रांसमिशन होगा और इस पूरे सर्किट में करंट फ्लो होगा। तो बच्चों ये कंडक्टिंग क्या है, लिक्विड है, और जब यहां से सेल से करंट फ्लो होता है, इस बैटरी से करंट फ्लो होगा, तो बच्चों आप ध्यान से देखेंगे कि इन रॉड्स के पास के पास क्या होगा, बबल फॉर्मेशन होगा, बबल, बुलबुले निकलेंगे बच्चों, बुलबुले निकलेंगे। और ये बुलबुले निकल रहे हैं, इसका मतलब क्या हो रहा है, इस सॉल्यूशन में केमिकल रिएक्शन हो रही है, इस सॉल्यूशन में केमिकल रिएक्शन हो रही है, क्योंकि केमिकल रिएक्शन होती है बच्चों तभी तो बबल्स फॉर्म होंगे, है ना, तभी तो बबल्स फॉर्म होंगे। यानी हमने क्या देखा, हमने ये देखा कि जब किसी कंडक्टिंग लिक्विड में करंट फ्लो होगा, इलेक्ट्रिक करंट, तो उस लिक्विड में करंट फ्लो होने की वजह से कुछ केमिकल रिएक्शंस होंगी जिन्हें हम कहते हैं chemical effects of electric current, bubbles of gas formed on the electrodes. अब बच्चों ये जो रॉड्स हैं जिन्हें हमने इन कंडक्टिंग लिक्विड में डाला है, इन्हीं रॉड्स को क्या कहा जाता है, इलेक्ट्रोड्स कहा जाता है। इन्हीं रॉड्स को इलेक्ट्रोड कहा जाता है। अब इसके अलावा और क्या इफेक्ट होते हैं, केमिकल इफेक्ट क्या होते हैं बच्चों इलेक्ट्रिक करंट के? तो ये एक एक्सपेरिमेंट है, आप इसको करके देख सकते हैं। एक आलू जो है बच्चों, आलू है, ये क्या है, एक पोटैटो। आप एक पोटैटो, आलू का एक टुकड़ा लीजिए, आलू का टुकड़ा लीजिए, उसमें दो वायर्स लगाइए, वायर्स लगा के आप यहाँ पर एक बैटरी लगा दीजिए। दो वायर्स लीजिए बच्चों, उन दो वायर्स के दोनों एंड को ऐसे आलू में गड़ा दीजिए, आप उसको एक बैटरी से कनेक्ट कर दीजिए और उस बैटरी में यहाँ पर एक क्या कर दिया गया है, यहाँ पर एक कंपास नीडल लगा दी गई है। यहाँ पर बच्चों एक कंपास नीडल लगा दी गई है। आप कैसे लगा सकते हैं, तो एक माचिस बॉक्स लीजिए, एक माचिस का बॉक्स लीजिए, उस बॉक्स में कंपास नीडल को रख के उस बॉक्स के ऊपर जो कॉपर वायर है आपका उसको कई बार लपेट दीजिए, जैसे कि ये लपेटा गया है, और उसी एंड से जो वायर निकला है उसको आलू में क्या कर दीजिए, आलू में आप अंदर डाल दीजिए। और यहां से दूसरा एंड उस आलू में हमने क्या कर दिया है, डाल दिया है। अब क्या होगा, जैसे ही ये सर्किट हम क्लोज करेंगे, यानी बैटरी से करंट फ्लो स्टार्ट होगा, तो हमें इंडिकेट कैसे होगा, हमें पता कैसे चलेगा कि इस सर्किट में करंट फ्लो हो रहा है? तो हम देखेंगे ये जो कंपास नीडल है, अगर बच्चों ये कंपास नीडल डिफ्लेक्ट करेगी, अगर ये कंपास नीडल डिफ्लेक्ट हो रही है, इसका मतलब हमें पता चल जाएगा कि इस सर्किट में करंट फ्लो हो रहा है। क्यों पता चलेगा? क्योंकि बच्चों जब वायर में करंट फ्लो होता है तो वो wire as a magnet behave करते हैं, और इस कंपास नीडल की जो नीडल होती है वो भी मैग्नेट होती है, और दो मैग्नेट जब एक दूसरे के पास आते हैं तो उसमें डिफ्लेक्शन होता है। तो डिफ्लेक्शन प्रोड्यूस होगा तो हमें पता चल जाएगा कि इस कंपास नीडल में करंट फ्लो हो रहा है। और कुछ देर के लिए इस सिस्टम को आप छोड़ दीजिए, ऐसे ही इसको छोड़ दीजिए। कुछ देर बाद आप आकर देखेंगे तो आलू का एक हिस्सा बच्चों क्या हो जाएगा, ग्रीन हो जाएगा। एक वायर जहां पर होगा वो ग्रीन हो जाएगा हिस्सा। अब कौन सा हिस्सा ग्रीन होगा बच्चों, तो जो पॉजिटिव टर्मिनल होगा, टर्मिनल होगा वो वाला हिस्सा ग्रीन हो जाएगा, जबकि दूसरा हिस्सा वैसा का वैसा ही रहेगा। यानी बच्चों जब करंट फ्लो हुआ इस सर्किट में, पहली बात तो करंट फ्लो हो रहा है, करंट फ्लो हो रहा है, इसका मतलब ये जो आलू है, ये जो आलू है इसमें भी कोई चार्ज कैरियर होगा, इसमें भी कोई चार्ज कैरियर होगा, तभी तो वो एनर्जी को एक जगह से दूसरी जगह ले जा रहा है और इस सर्किट को कंप्लीट कर रहा है। यानी इस आलू में भी कोई कंडक्टिंग चार्ज है, उसमें चार्ज कैरियर है। अब बच्चों जब ये करंट फ्लो हो रहा है सर्किट में, जो कि हमें यहाँ पे डिफ्लेक्शन से पता चला, तो जब करंट फ्लो होगा तो इस आलू का एक हिस्सा क्या होगा, ग्रीन हो जाएगा। और वो ग्रीन क्या शो कर रहा है हमें कि करंट फ्लो होने से यहां पर कुछ केमिकल रिएक्शन हो रही है, यानी इलेक्ट्रिक करंट के कुछ केमिकल इफेक्ट्स भी होते हैं जो कि यहां पर कलर चेंज के रूप में हमको दिखाई दे रहे हैं। इसका यूज कहां पर कर सकते हैं हम? इसका यूज कर सकते हैं जब हमें दो वायर्स हों और टर्मिनल पता ना हो कौन सा पॉजिटिव है और कौन सा नेगेटिव, तो हम इस प्रोसेस का, इस एक्सपेरिमेंट का यूज कर सकते हैं। जिस हिस्से में, जिस टर्मिनल पर आलू का जो कलर है वो ग्रीन हो जाएगा, यानी वो पॉजिटिव टर्मिनल है, और जो दूसरा है वो कैसा होगा, नेगेटिव टर्मिनल होगा। यानी बच्चों यहां पर चेंज ऑफ कलर हो रहा है इलेक्ट्रिसिटी के फ्लो के कारण। इलेक्ट्रिसिटी के फ्लो के कारण जब कलर में चेंज आए तो भी वो क्या है, एक केमिकल इफेक्ट है इलेक्ट्रिक करंट का। एक क्या था हमने देखा बबल फॉर्मेशन इलेक्ट्रिसिटी के फ्लो के कारण, यहां पर हमने देखा चेंज इन कलर। अब इसके अलावा एक तीसरा इफेक्ट भी होता है बच्चों, वहां पर मेटल का डिपोजिशन होता है, मेटल का डिपोजिशन होता है। जैसे कि आप इस एग्जांपल में देख सकते हैं बच्चों, यहां पर ये दो इलेक्ट्रोड्स हैं, ठीक है, ये दो इलेक्ट्रोड्स हैं। अब बच्चों हो क्या रहा है यहाँ पे इलेक्ट्रोड्स में, एक ये रही इलेक्ट्रोड और एक ये रही, ये एक मेटल रॉड है, ये बच्चों ये एक मेटल रॉड है, ठीक है। यहां पर एक गोल्ड की रॉड है, ये बच्चों एक मेटल रॉड है, ये एक गोल्ड की रॉड है, दोनों मेटल हैं, यानी दोनों गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी हैं। इनको हमने एक सॉल्यूशन में डाला, ये सॉल्यूशन भी कैसा होगा, कंडक्टिंग सॉल्यूशन होगा, तभी तो ये सर्किट कंप्लीट होगा और करंट फ्लो होगा। इन दोनों रॉड से हमने एक क्या किया, एक बैटरी को ऐड कर दिया। इन दोनों रॉड इलेक्ट्रोड से हमने एक बैटरी यानी एक एनर्जी सोर्स को ऐड किया, और जैसे ही ये सर्किट कंप्लीट होगा इस सर्किट में करंट फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगा, इस सर्किट में करंट फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगा। और आप ध्यान से देखिए बच्चों, ध्यान से देखिए क्या हो रहा है। ये जो गोल्ड की रॉड है यहां से मटेरियल रिमूव होके इस मेटल की रॉड के अराउंड मटेरियल क्या हो रहा है, जमा हो जा रहा है। यानी यहां से यहां मेटल का डिपोजिशन हो रहा है, यहां से मेटल निकल के और दूसरी जगह जाके उस पर चिपक जा रहा है। यानी ये भी क्या है, ये भी एक केमिकल इफेक्ट है, किसका, electric current का। यानी इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होने की वजह से एक मेटल का हिस्सा निकल के दूसरे मेटल पर जाकर चिपक जा रहा है। ऐसा होता है। ऐसा कहाँ होता है, तो वो अगले टॉपिक में हम इन डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो बच्चों ये थे कुछ chemical effects of electric current. अब यही जो चीजें मैंने आपको एक्सप्लेन की हैं, यही चीजें यहां पर लिखी हुई हैं। इसमें बोला गया है the passage of an electric current through a conducting solution causes chemical reaction. पर हमें एक चीज का ध्यान रखना है, एक चीज का ध्यान रखना है क्या, जो सॉल्यूशन है वो कंडक्टिंग होना चाहिए, क्योंकि अगर सॉल्यूशन कंडक्टिंग नहीं होगा तो सर्किट कंप्लीट नहीं होगा और करंट फ्लो नहीं होगा। और सॉल्यूशन को कंडक्टिंग कैसे बनाया जा सकता है, या तो उसमें ऑलरेडी चार्ज कैरियर प्रेजेंट हो, अगर नहीं प्रेजेंट है तो उसमें सॉल्ट मिला दीजिए, सॉल्ट मिक्स कर दीजिए, लेमन जूस मिला दीजिए, एसिड मिला दीजिए। तो क्या होगा, जब लेमन जूस, एसिड या फिर सॉल्ट मिलाएंगे तो ये अपने कंपोनेंट आयन में डिसोसिएट हो जाते हैं और चार्ज कैरियर की जो नंबर है उसको बढ़ा देते हैं। यानी वाटर में पहले जब चार्ज कैरियर एब्सेंट था, जब हमने उसमें एसिड मिलाया तो एसिड क्या हुआ, अपने कंपोनेंट आयंस में टूट गया। जैसे बच्चों जो HCl है जिसको हमने वाटर में मिलाया, वाटर में मिलाया तो क्या होगा, H plus Cl minus, यानी HCl अपने कंपोनेंट आयन H plus यानी एक कैटायन बन गया, एक एनायन बन गया, जिन्हें हम आयंस बोलते हैं, यही चार्ज कैरियर हैं। अब ये क्या करेंगे, इस एसिडिक सॉल्यूशन में करंट को फ्लो करवाएंगे, क्योंकि अब ये एनर्जी को कैरी करने के लिए आ गए हैं, पहले नहीं थे, पर इन्होंने बोला हम हैं, हम हैं तो हम क्या करेंगे, हम एनर्जी को कैरी करके एक जगह से दूसरी जगह लेके जाएंगे। ठीक है, अब एज अ रिजल्ट जब कंडक्टिंग सॉल्यूशन में करंट फ्लो होगा तो कुछ केमिकल रिएक्शंस होंगी और उस केमिकल रिएक्शन का रिजल्ट क्या होगा बच्चों, तो इलेक्ट्रोड्स पर गैस का फॉर्मेशन होगा, मेटल का डिपोजिशन हो सकता है, कलर में चेंजेस आएंगे, कलर में चेंजेस हो सकते हैं। तो ये इफेक्ट्स हमको देखने को मिलेंगे, क्योंकि जब केमिकल रिएक्शन होगी तो इनमें से कुछ भी हो सकता है, पॉसिबिलिटी है। The reaction would depend on what solution and electrodes are used. अब बच्चों जो रिएक्शन है यानी मेटल का डिपोजिशन होगा, कलर चेंज होगा या फिर गैस का फॉर्मेशन होगा, ये किस पर डिपेंड करेगा, तो ये डिपेंड करेगा कि हम कौन सा सॉल्यूशन ले रहे हैं और उस सॉल्यूशन में हम कौन सा इलेक्ट्रोड यूज कर रहे हैं। तो वो डिपेंड करेगा टोटली सॉल्यूशन और इलेक्ट्रोड पे। ठीक है बच्चों, These are the some chemical effects of electric current. ये कुछ केमिकल इफेक्ट हैं electric current के, यानी जब कंडक्टिंग सॉल्यूशन से करंट फ्लो होगा तो उसके कुछ केमिकल इफेक्ट्स होंगे जो कि ये रहे। ठीक है बच्चों, आपने ऑलरेडी इनको समझ लिया है। आपको बस एक चीज ध्यान रखना है, करंट कब फ्लो होगा? जब चार्ज कैरियर प्रेजेंट हो। बस अगर चार्ज कैरियर है तो करंट फ्लो होगा, अगर चार्ज कैरियर नहीं है तो करंट फ्लो नहीं होगा। ठीक है बच्चों, आगे चलते हैं नेक्स्ट, और हमारा जो चैप्टर है chemical effect of electric current, उसका ये लास्ट टॉपिक है इलेक्ट्रोप्लेटिंग। अब बच्चों बात करते हैं हम इलेक्ट्रोप्लेटिंग, उससे पहले हम कुछ दूसरी बात करते हैं। दूसरी बात क्या कि आपको पता है हम लोग जुगाड़ू हैं, हम जुगाड़ू लोग हैं। क्या करते हैं बच्चों, अगर हमारे पास कोई चीज नहीं है तो उसका रिप्लेसमेंट ढूंढ लेते हैं, रिप्लेसमेंट ढूंढ लेते हैं, है ना। कैसे, हम क्यों करते हैं ये सब? हम ये इसलिए करते हैं कि हमारा जो काम है वो रुके भी ना और हमारी जो जरूरत है वो भी पूरी हो जाए बिना उस मटेरियल के प्रेजेंस के। यानी हमें अगर कोई चीज चाहिए ए, ठीक है, अगर हमें बच्चों कोई ए चीज चाहिए वो हमारे पास नहीं है, वो हमारे पास नहीं है, तो हम क्या करते हैं, हम उसकी जगह दूसरा चीज यूज कर लेते हैं बी, पर हम अपना काम जो है उसको कंप्लीट करके मानते हैं, हम अपना काम कंप्लीट करके मानते हैं, है ना। तो देखिए अब इलेक्ट्रोप्लेटिंग क्या है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग क्या है बच्चों, यही है जुगाड़, हम इसको कह सकते हैं जुगाड़। क्या होता है, अब आपके पास जो है आपने देखा होगा आपकी जो साइकिल होती है, साइकिल के जो रिम होती है वो चमकीली होती है, जो हमारी कार होती है, बाइक होती है, उनकी जो बॉडी होती है बच्चों वो देखा होगा बहुत शाइनी होती है, बहुत शाइनी होती है। तो ऐसा क्या होता है, उसमें क्या यूज किया जाता है? आपने देखा होगा मार्केट में नकली जो ज्वेलरीज होती हैं, यानी ऐसा लगता है कि वो एकदम गोल्ड है, एकदम सिल्वर है, पर वो नहीं होता है, वो नकली चीजें होती हैं। यानी क्या होती है, नकली ज्वेलरी होती हैं। आपने देखा होगा बच्चों स्टील का यूज क्यों करते हैं हम, स्टील का यूज क्यों करते हैं? स्टील होता क्या है, आयरन का ही एक रूप है जिसमें हमने कार्बन मिला दिया है, यानी आयरन को हमने एलॉय में कन्वर्ट कर दिया, उसको हमने स्टील बना दिया है। क्यों किया, कारण क्या है? तो बच्चों कारण ये है कि जब एक चीज खराब हो, जब हमारी एक चीज खराब हो तो उस चीज को, उसमें क्या है, खराब है, यानी इसके खराब होने के चांसेस हैं, इसके खराब होने के चांसेस हैं, तो हम क्या करते हैं, इसमें सील्ड लगा देते हैं, इसमें हम सील्ड लगा देते हैं, इस पर सील्ड लगा देते हैं। तो ये सील्ड क्या करती है, इस चीज को खराब होने से बचाती है, इस चीज को खराब होने से बचाती है, है ना। सील्ड का काम कुछ यही होता है। जैसे अगर मैं बात करूं तो आपके घर में जो आपके छोटे भाई बहन होंगे या फिर आपके बड़े भाई बहन होंगे, वो क्या करते हैं, जब मम्मी आप पर गुस्सा होती है, पापा आप पर गुस्सा होते हैं, तो आपके बड़े भाई बहन आपके सामने एक सील्ड बनकर खड़े हो जाते हैं और वो आपको आपकी मम्मी पापा की डांट से बचाते हैं, है ना। यानी एक सील्ड का फॉर्मेशन हो रहा है। तो बच्चों इलेक्ट्रोप्लेटिंग भी कुछ ऐसा ही है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग भी कुछ ऐसा ही है। एक मटेरियल पर दूसरे मटेरियल की कोटिंग, एक मटेरियल पर दूसरे मटेरियल की कोटिंग करते हैं। अब क्यों करते हैं, पहली बात तो कैसे करते हैं वो हम बात करेंगे, कैसे करते हैं। तो ये देखिए बच्चों, यहां पर एक मेटल रॉड है, एक मेटल रॉड है, है ना। इस मेटल रॉड पे, और ये क्या है, एक गोल्ड की रॉड है। अब बच्चों हमें क्या करना है, हमें क्या करना है, किसी को हमने जैसा कि बोल दिया, आप अपने दोस्त को मेटल, आप अपने दोस्त को एक गोल्ड की रॉड गिफ्ट करेंगे, गोल्ड की रॉड गिफ्ट करेंगे। पर क्या होता है बच्चों, गोल्ड बहुत महंगा है, गोल्ड बहुत महंगा है, तो हम वो तो गिफ्ट नहीं कर सकते हैं। तो फिर हम क्या करेंगे, हमने क्या किया, एक मेटल रॉड लिया, एक मेटल रॉड लिया और एक गोल्ड की रॉड ली। इन दोनों को हमने एक कंडक्टिंग सॉल्यूशन में डाला और इनको ऐड करके इसके बीच में एक बैटरी लगा के यहां से हमने करंट फ्लो करना स्टार्ट किया। जब इस कंडक्टिंग सॉल्यूशन में करंट फ्लो होगा तो इस गोल्ड की रॉड से, इस गोल्ड की रॉड से कुछ मेटल डिपॉजिट होगा, यानी यहां से मेटल निकलेगा और वो यहां पर इस मेटल के अराउंड डिपॉजिट हो जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं यहां से क्या हो रहा है बच्चों, यहां से मेटल रिमूव हो रहा है और रिमूव होके यहां पर ये डिपॉजिट हो जा रहा है। यानी एक मेटल की दूसरे मेटल के ऊपर जो कोटिंग होती है उसी को हम कहते हैं इलेक्ट्रोप्लेटिंग। इलेक्ट्रोप्लेटिंग ये रही बच्चों definition, the process of depositing a layer of any desired metal on another material by means of electricity is called electroplating. यानी किसी एक मटेरियल पर ए पर बी मटेरियल की क्या करना, लेयरिंग करना, इस पे लेयर चढ़ाना by the means of electricity is known as electroplating. अब ऐसा क्यों किया जाता है, ऐसा क्यों किया जाता है, कारण क्या है? तो बच्चों आपको पता होगा कि बहुत सारे ऑब्जेक्ट जो आपके बाइसिकल हैंडल होते हैं, कार जो होती है उसकी रिम होती है, वो एकदम चमकीली होती है, चमकीली होती है और वो क्या होती है, स्क्रैच प्रूफ होती हैं। पर क्या होता है बच्चों, स्क्रैच प्रूफ होने के बाद भी जब उन पर स्क्रैच लग जाता है, कभी आपने देखा होगा आपकी साइकिल की रिम, कार की जो रिम है, जब उस पर स्क्रैच लग जाता है तो उसके अंदर जो मटेरियल होता है वो कुछ अलग होता है। ऊपर एकदम शाइनी मटेरियल था, है ना, ऊपर एकदम शाइनी मटेरियल था, बट अंदर क्या होता है, एकदम दूसरा ही मटेरियल होता है। ऐसा देखा है? तो ऐसा क्यों किया हमने, ऐसा क्यों किया?
तो बच्चों ऐसा हम इसलिए करते हैं क्योंकि जो क्रोमियम है वो क्या है, शाइनी अपीयरेंस है, वो चमकीला दिखता है, पर वो क्या है, महंगा है, एक्सपेंसिव है। तो पूरी कार की जो बॉडी है, पूरी हमारी जो रिम है साइकिल की, उससे को हम क्रोमियम से नहीं बना सकते हैं, क्रोमियम से नहीं बना सकते हैं। क्यों बच्चों? क्योंकि वो एक्सपेंसिव होता है, महंगा होने के कारण हम पूरा मटेरियल उससे नहीं बना सकते हैं। तो फिर क्या करते हैं हम, जो पूरी बॉडी है, पूरी बॉडी हमने क्या किया, किसी सस्ते मेटल से, सस्ते मटेरियल से बना लिया। जैसे कि यहां पर ये बॉक्स है, इस बॉक्स को मैंने एक चीपर मटेरियल से बना लिया, जैसा कि आयरन, ठीक है। मैंने क्या किया, इसको एक चीपर मटेरियल से बना लिया आयरन से। पर क्या होगा, आयरन जब सस्ता है तो उसके कुछ ड्रॉबैक भी हैं, उसकी कुछ कमियां भी हैं। जैसा कि उसमें क्या होगा बच्चों, उसमें कोरोजन हो जाएगा, वो कोरोजन हो जाएगा, जल्दी कोरोड हो जाएगा, वो खराब हो सकता है और वो साइन भी नहीं करता है। यानी जब सस्ता है तो कुछ कमियां भी हैं। तो क्या किया जाता है, उन कमियों को हम ढक देते हैं, उन कमियों को ढक देते हैं। तो हम क्या करेंगे, इस पर कोटिंग कर देंगे। इस पर हमने जिंक की कोटिंग कर दी, इस आयरन पर बच्चों हमने जिंक की कोटिंग कर दी, है ना। ये आयरन था, इसके ऊपर हमने जिंक की कोटिंग कर दी। जिंक की कोटिंग कर दी तो क्या होगा बच्चों, अब ये जो आयरन का पीस था, अब ये आयरन का पीस इजीली कोरोड नहीं होगा, इसमें अब रस्ट नहीं लगेगी, यानी अब ये रस्ट होने से बच गया, जिसकी वजह से इसकी जो लाइफ टाइम है, लाइफ साइकिल है, वो बढ़ गई। और बच्चों आयरन पर जिंक की जो कोटिंग की जाती है, आयरन पर जिंक की जो कोटिंग की जाती है, इस प्रोसेस को कहा जाता है गैल्वेनाइजेशन। यानी coating of zinc on iron is known as galvanization. और ये कैसे किया जाता है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग, यानी एक कंडक्टिंग सॉल्यूशन लिया जाता है, इसमें एक आयरन की रॉड होगी, एक जिंक की रॉड होगी, उस सॉल्यूशन में करंट फ्लो होगा तो जिंक रॉड से मटेरियल निकलेगा और वो आयरन की रॉड पर डिपॉजिट हो जाएगा। यानी उस आयरन की रॉड पर क्या हो गया, एक लेयरिंग हो गई, एक लेयर बन गई जिंक की, जो कि उसको बचाएगी कोरोड होने से, जो कि उसको बचाएगी जंक लगने से। जैसा कि हम यहां पर बात कर रहे थे क्रोमियम, क्रोमियम क्या होता है बच्चों, शाइनी अपीयरेंस होता है, ये कोरोड नहीं होता है, ये स्क्रैच को रेजिस्ट करता है, ये इसके अंदर सारी खूबियां हैं, इसके अंदर सारी खूबियां हैं। पर जिसके अंदर जितनी ज्यादा खूबियां होती हैं बच्चों, वो क्या होता है, महंगा भी तो होता है। इतनी सारी खूबियां होने की वजह से ये क्या होगा, महंगा है, और महंगा होने की वजह से ये हमारे लिए इकोनॉमिकल नहीं होगा कि हम किसी ऑब्जेक्ट को पूरा का पूरा क्रोमियम से बनाएं, वो चीज बहुत महंगी हो जाएगी। फिर क्या करेंगे, हमने उसका ऑप्शन ढूंढ लिया, हमने उसका रिप्लेसमेंट ढूंढ लिया। हमने क्या किया, हमने ऑब्जेक्ट को एक चीपर मटेरियल से बनाया, चीपर मटेरियल से बनाया और उसके ऊपर हमने क्रोमियम की कोटिंग कर दी।
उसके ऊपर हमने क्रोमियम की कोटिंग कर दी, यानी हमने उस मटेरियल को एक नकाब पहना दिया। नकाब पहना दिया तो अब हमको लगेगा कि वो क्या है, वो क्रोमियम ही है। पर जब हम उसको स्क्रैच करेंगे तो हम देखेंगे क्रोमियम के अंदर क्या है, अरे ये तो धोखा हो गया, हमारे इसमें तो क्या है, इसमें एक चीपर मेटल है, है ना बच्चों। तो इस कंडीशन में, इस टाइप की कंडीशन में क्या किया जाता है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग किया जाता है। अब आपने देखा होगा जो मार्केट में नकली ज्वेलरी मिलती है, ऐसा लगता है एग्जैक्ट कि वो सोने जैसी है, बिल्कुल सोना ही लगता है, पर क्या वो सोना होता है? नहीं, वो कोई सिंपल मेटल होता है। उस मेटल पर क्या किया जाता है, परत चढ़ा दी जाती है, पानी चढ़ा दिया जाता है, जो कि सोने जैसा दिखता है। यानी वो कैसे किया जा रहा है, वो इलेक्ट्रोप्लेटिंग से किया जा रहा है। फिर हम बात करें बच्चों आयरन, जो आयरन होता है, आयरन पर भी क्या किया जाता है, जिंक की लेयर चढ़ा दी जाती है। जो ब्रिजेस होते हैं उनमें आयरन यूज होता है। अब आयरन यूज हो रहा है, पर आयरन की कमी क्या है, आयरन की कमी यह है कि उसमें कोरोजन हो जाता है, यानी वो रस्टिंग करता है, रस्टिंग की वजह से वो वीक हो जाएगा। अब बच्चों वीक हो जाएगा तो उस वीकनेस से बचाने के लिए उस आयरन पर एक नकाब चढ़ा दिया जाता है, एक कवर चढ़ा दिया जाता है, जो कि उसको कोरोजन से बचाता है और उस ब्रिज की जो लाइफ है वो बढ़ जाती है, वो लाइफ बढ़ जाती है। तो बच्चों I hope कि आप सभी को समझ में आ गया होगा इलेक्ट्रोप्लेटिंग क्या होती है, कैसे होती है और क्यों की जाती है। क्योंकि हम लोग जुगाड़ू हैं, है ना, हम जुगाड़ू हैं। हम क्या कर रहे हैं, जब हमारे पास ओरिजिनल मेटल नहीं है तो उस पर हम किसी दूसरे जो कि अच्छा दिखता है उसका नकाब पहना देते हैं, तो उसे हम कहते हैं इलेक्ट्रोप्लेटिंग, इलेक्ट्रोप्लेटिंग। ठीक है बच्चों, तो अब आपके लिए एक क्वेश्चन, अब आपके लिए question, what is galvanization, what is galvanization क्या होता है, इसको आप मुझे बताइए। गैल्वेनाइजेशन क्या होता है, यानी इसमें किस मेटल की लेयर चढ़ाई जाती है, किस मेटल पर, किस मेटल की लेयर चढ़ाई जाती है किस मेटल पर। तो बच्चों ये था आपका आज का क्वेश्चन, और हमारा जो चैप्टर है chemical effects of electric current वो यहीं पर खत्म होता है। हमने सारे टॉपिक्स पर इन डिटेल बात कर ली है, आप उसको आसानी से समझ गए होंगे, हमने बहुत अच्छे एग्जाम्पल से समझा है, है ना बच्चों। तो अब क्या करना है आपको, इस लेक्चर में जो भी चीजें पढ़ाई हुई हैं उन्हें एक बार ध्यान से पढ़ना है, आपके चैप्टर का रिवीजन करना है, और अब आप इस चैप्टर से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस कर लेंगे। ठीक है बच्चों, तो मिलते हैं हम अब अगले लेक्चर में, तब तक अपना ध्यान रखिए और पढ़ते रहिए। Tata, bye bye and thank you.